दोस्तों आजकल हम इंटरनेट पर कितना जादा वक्त गुजारते हैं जिससे कि हमारा कई सारा प्राइवेट डेटा कई कंपनीज के हाथों में चला जाता है आज की शांदर सी वीडियो में आपको ऐसे ही कंप्यूटर और अपने स्मार्ट डिवाइस से रिलेटेड गैजर्स देखने वाले हैं तो कि दिखने में तो काफी जादा इंट्रस्टिंग और गूड लुकिंग है इसके साथ ही आपके काम को आसान भी बनाएंगे और आपको सेफ भी रखेंगे तो फिर देर किस बात की चलिए जल्दी से वीडियो को स्टाट करते हैं इसके अंदर भी कई सारी कलर्स की आजी भी लाइट्स आपको देखने को मिलती है और जो इसे और भी जादा कूल और गूड लुकिंग बना देती हैं बढ़ ये मियोनियर वाला कैबिनेट फलाल के लिए कंसेप्ट है अगर किसी को कोई गिफ देना हो तो दिमाग में सबसे पहले जो चीज आती है वो होती है वाच क्यों न अब वही बोरिंग सी वाच को छोड़ कर कुछ इंटरस्टिंग सी वाच को देखा जाए जो आपको ठिंक गिक की तरफ से देखने को मिलती है यह कमाल की टेसला रिस वाच इस वाच का डायल ब्रेस फिनिश के साथ आता है इसमें आपको दो डायल देखने को मिलते हैं इसके में डायल में मिनिट और आस शो होते हैं और वहीं इसके दूसरे डायल में जो की कॉर्णर में छोटा सा लगा हुआ है आप वहाँ पर seconds को देख सकते हैं इस watch में जो सबसे ज़ादा इसे unique बनाता है वो है इसके dial के उपर लगे हुए vacuum tube जिनमें काफी amazing LED lights हैं जिनें आप on ये off कर सकते हैं इसमें आपको pure leather के strips मिलेंगे और इसके साथ आपको 2 keys भी मिलेंगी ये optimus prime के head जैसा bluetooth speaker optimus prime की तरह speaker का sound भी बहुत साथ powerful है यानि ये जितना बड़ा है उतना ही भारी भी है क्योंकि इसमें 82 mm का एक woofer और 40 mm के दो speakers भी लगे हुए जिनें आप किसी से भी कने कर सकते हैं साथ ही इसमें LED lights भी हैं इसे और भी ज्यादा realistic और good looking बना देती हैं इसकी RGB lights जो कि अपने हिसाब से customize भी आप कर सकते हैं येकिन फिलाल तो अभी ये out of stock है बट फिर भी इसका link मैंने description में डाल दिया है जहां से आप इसे check out ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों normally हम जो wallet use करते हैं पूरी तरह से open होता है ये wallet open जिसके हाथ में होता है उसमें रखा हुआ cash भी उसी का हो जाता है यानि कि normal wallet में हमारी cash को लेकर कोई security नहीं होती लेकिन ये शांदर सा wallet सिर्फ तभी open होता है जब इस पर आपके fingerprint लगते हैं और by chance अगर आप इसे कहीं भूल जाते हैं तो एक certain distance limit cross करते ही या आपके smartphone पर इसकी notification भीज़ देता है जिसे आप फिर से इसकी location की हल से ढून सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं laser take ये gaming jacket है जिसमें जिसे पहन कर shooting games खेल सकते हैं इसमें game को और भी जादर realistic बनाने के लिए haptic feedback का use किया गया है इसमें 5 अलगलग sensors लगे हैं और इन सभी sensors के बीच 84 LED lights लगी हैं जो कि इसे बहुत ही शांदर looks देती हैं और जितनी good looking ये jacket है उतरे ही शांदर इसके साथ आने वाली ये gun है जो कि पूरे gameplay का main part है इसके लावा इसमें 30 plus game modes दिये हुए है जिने आसानी से खेला जा सकता है और तो और दूसरे games भी इसमें customize किया जा सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ games का मज़ा भी लिया जा सकता है दोस्तों वैसे तो ये device एक power bank का ही काम करता है लेकिन इनके design ने मुझे खासा attract किया है क्योंकि ये camera का shape में आने वाला power bank है जो कि 20,000 mAh ही power की साथ आता है इसमें एक 2.4A USB का कोई charge port दिया हुआ है और 2 USB-C PD 18W fast charging port भी इसके साथ है इसके अलावा इसमें आप अपना device wirelessly भी charge कर सकते हैं इसका जो camera lens वाला structure है वो wireless charging की surface की तरह काम करें इसके अलावा camera lenses की तरह दिखने वाला ये gadget ये कमाल के lens shape की charger आपके smartphone को wirelessly charge कर देंगे और इसके अलावा ये आपकी working table को और भी ज़दा creative look दे देंगे साथ ही इसका camera click notification sound पर है जो इस पर device charging रखने पर ये device pick करने पर आती है वो इसे बिलकुल किसी DSLR वाली white दे देती है जो लोग sports में ज़्यादा interest रखते हैं या फिर जो खुद एक अच्छे sportsman है उनीक लिए specially बनाए गया है ये hovering helmet इस helmet में आपको हवा में जादू की तरह rotate करने के लिए इसके दोनों इंट पर powerful electromagnets लगे हुए दिखेंगे जिसकी बज़े से interruption के बाद भी ये हवा में घुमता रहता है उसके लिए सबसे पहले आपको इस metal से बने helmet को इस तरह सिसमें रखकर घुमाना होता है जोकि देखने में काफी ज़दा खुबसरत और unique लगता है बात करने तें इसकी price की तो करीब 8,760 रुपे में आप इसे खरीद पाएंगे और देखा जाए इस तरह के levitating gadgets की price इतने ही होती है क्योंकि देखने पर ऐसा लगता ही नहीं कि gadget 4000 से जादा का होगा लेकिन ये PC होते भी काफी भारी है इस gaming PC को आप backpack की थरह भी carry कर सकते हैं क्योंकि इसके back में दो comfortable straps दिये हैं इसकी पूरी body carbon fiber की बनी हुई है इसलिए ये strong भी है इसमें cooling के लिए water cooling का use किया गया है इसके लावा इसमें Intel i5-9600 के processor लगा हुआ है इसमें GeForce RTX 2080 Ti graphic card लगा हुआ है और 16GB RAM और 480GB के SSD storage के साथ ये आपको देखने हो मिलेगा ये PC देखने में काफी cool है इसके साथ इसमें cable जैसी दूसरी accessories को रखने के लिए अलग से space दिया हुआ है खेर आपको ये cabinet कैसा लगा मुझे comment में जाके जरूर बताइएगा दोस्तों हमें से most of the person जब भी किसी computer या फिर laptop प अवग करते हैं तो उसमें हम सभी key एक common habit होती है कुछ भी हो जाए हम अपने enter key को सबसे ज़्यादा तीजी की साथ प्रेस करते हैं ऐसा ही होता है और काम खत्म होता ही तो हम थोड़ा सा relax भी हो जाते हैं और अपनी relaxation वाली feeling को और भी ज़्यादा increase करने के लिए आप इस बड़ी सी enter key का इस्तेमाल कर सकते हैं और जब भी काम खत्म हो जाए तो सनी देल के धाई किलो वाले हाथ के जैसा मुक्का इस बड़ी सी enter key पर मार देना है और अगर आपको किसी पर गुसा आ रहा हो तो भी आप इस पर मार मार के उससे निकाल सकते हैं और अगर आपका काम खत्म हो जाए तो इसे पिलो बना कर आप सो भी सकते हैं और रही बाद इसके price की तो सिर्फ 1054 हैं चलिए आगे बढ़ते हैं Minecraft Redstone Torch Minecraft game से inspire एक torch USB wall charger इस कमाल से दिखने वाले gadget को आप plug में लगा कर रख सकते हैं यह आपके room को decorative look भी देता है साथी around 1165 रुपीज में आने वाले इस adapter में दो अलग-अलग USB port भी मिलेंगे जिससे अपना smartphone या कोई भी USB से power लेने वाले device चार्ज किया जासकता है 37 में आपको अपर की तरफ एक orange LED light दी गई है जो की Minecraft game की एक element Redstone Torch की तरह दिखती है No.2 Cypher VPN router हम वक्त के सांथ जादा और जादा इंटरनेट से जुड़ते जा रहे हैं अब चाहें वो online shopping हो या फिर Alexa के साथ कोई बात चीप या फिर हम simple web surfing क्यों ना कर रहे हैं कहीं इंटरनेट पर मोजूद companies हमारे data store तो कहीं कर रहे हैं ऐसे में आपको अपना data सुरक्षित करने के लिए इस Cypher VPN router की जरूरत पढ़ सकती हैं यह आपके data को encrypted रखता है ताकि जो third party side से हैं आपके data पर जो नजर बना कर रखती हैं आप उससे safe रहें आप काफी आसानी से अपने घर या फिर ओफिस के वाइफाई से से करक्षित कर सकते हैं इसके अलावे यह आपको online hacking और fraud जैसे खतरों से भी बचाएगा और किसी भी तरह के cyber attack से हमें protect भी करेगा हमें most लिए device के charge होते ही इतनी cables की fortens भूल जाते हैं और उन्हें इधर उधर छोड़ देते हैं जिससे कि वो कई बार damage भी हो जाती हैं लेकिन इस cable organizer की हल्ब से आप अपने cables को पचा सकते हैं और इसमें आप अपने multiple cable organized way में रख सकते हैं और वे भी flexible mode बे क्योंकि इसमें cable attach करने के बार आप कहीं भी freely अपनी cables को लेकर जा सकते हैं और उनसे अपने gadgets को charge कर सकते हैं और रही बाद इसकी price की तो around 6.95 रुपीज में आप इसे purchase कर सकते हैं ये थे कुछ useful gadget जो आज की इस वीडियो में मैंने include किये थे आपको कैसे लगे मुझे comment section में बताया है और वीडियो पसंद आ चुका तो like कर दीजे खुब सारा दिल से share कर दीजे और channel को subscribe करके notification बल आइकन को hit कर दीजे मैं बिलूँगा अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई कर दो एक दोके लिए